Hello everyone, welcome to this video. So guys, क्या आपका ट्वेल्थ स्टैंडर्ड अभी नेक्स्ट ईयर कंप्लीट होने वाला है या फिर आप अपना ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पूरा कर चुके हो और ये सोच रहे हो कि आपको MBA परस्यू करना है, बट ग्रेजुएशन के बाद जो है ये तो एक ट्रेडिशनल कोर्स बन गया है, क्यों ना हम राइट आफ्टर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड अपना ड्रीम कॉलेज दैट इज देश के बेस्ट MBA बिजनेस स्कूल्स जो है दैट इज iim से अपनी पढ़ाई कर ले। तो गाइस, इसके लिए आपको जो है ipmat exam देनी होती है। अब ipmat exam क्या होता है इसके बारे में डिटेल में पहले हम लोग समझ लेते हैं और फिर हम लोग डिस्कस करेंगे कि ipmat Indore 2025 ये एग्जाम जो है ये क्या होती है, इसकी एलिजिबिलिटी क्या है, पेपर पैटर्न क्या होगा और इस iim में राइट आफ्टर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड जाने के लिए इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए मिनिमम कितना स्कोर लेके आना पड़ सकता है। सिलेबस भी डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी देखेंगे कि जो फाइव इयर्स का BBA MBA प्रोग्राम है इसको पढ़ने की फीस स्ट्रक्चर क्या होती है। तो गाइज, अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ताकि जो भी एग्जाम रिलेटेड अपडेट्स आती है आपको उसका डिटेल्ड वीडियो जो है हमारे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा। तो गाइज, सबसे पहले जो है हम ये समझ लेते हैं कि ये ipmat exam होता क्या है। देखो गाइस, ipmat exam जो है इसका फुल फॉर्म है कि ये एक इंटीग्रेटेड प्रोग्राम है मैनेजमेंट का। मैनेजमेंट क्या होता है, अब इसके लिए आपको MBA डिग्री करनी होती है, बट अगर हम MBA की बात करें तो MBA कब आता है गाइस, आफ्टर ग्रेजुएशन आता है। अब अगर हम देखें तो ग्रेजुएशन के लिए यूजुअली कितने साल जो है लगते थे, थ्री इयर्स जो है लगते थे। बट अब जब से एनईपी 2020 आया है, that is new education policy आया है, काफी सारे प्रोग्राम्स जो है ये थ्री इयर्स के बदले कितने हो गए हैं, फोर इयर्स के हो गए हैं। मतलब आपको ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बाद फोर इयर्स का ग्रेजुएशन का कोर्स करना है और उसके बाद आप अपना मास्टर्स जो है किसमें कर सकते थे, यहाँ पे बैचलर्स जो है कंप्लीट करने के बाद मास्टर्स जो है आप MBA में कर सकते थे। बट इतना टाइम जो है आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। रादर देन दैट आपके पास एक बेस्ट ऑप्शन है कि राइट आफ्टर योर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड आप क्या कर सकते हो, एक इंटीग्रेटेड कोर्स जो है कर सकते हो जहां पे आपको ड्यूअल डिग्री ऑफर की जाती है, वो है BBA और MBA। अब ये क्या होता है समझते हैं हम इसको और इसके लिए कैसे आप परस्यू कर सकते हो, फाइव इयर्स में दो डिग्री हासिल कर सकते हो along with a good placement, और वो भी कोई ऐसे वैसे इंस्टीट्यूट नहीं, prestigious Indian Institute of Management that is iim से। तो गाइस, iims जो है ये स्पेशली आपको ऑफर करते हैं फाइव इयर्स का एक इंटीग्रेटेड प्रोग्राम जिसमें आपको BBA और MBA जो है दोनों डिग्रीज ऑफर करी जाती है। अब इसके लिए आपको एक एग्जाम देनी पड़ती है जिसे हम बोलते हैं ipmat exam.
देश में बहुत सारे iims हैं, बट कुछ ही iims जो है ये ड्यूअल इंटीग्रेटेड प्रोग्राम जो है ये ऑफर करते हैं। तो चलिए देखते हैं कि कौन से iims ये ऑफर करते हैं। तो सबसे पहले नंबर पे आता है iim Indore, जिसने ये प्रोग्राम सबसे पहले स्टार्ट किया 2011 में, जिसके लिए ipmat Indore exam देनी पड़ती है। और यहाँ पे जो डिग्री आपको ऑफर करी जाती है वो है BA foundation in management plus MBA। ये 5 इयर्स में आपका कोर्स क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा, आपको ड्यूअल डिग्री मिलेगा। ठीक है, नेक्स्ट है iim rohtak, जिसने IPM लॉन्च किया 2019 में, जिसके लिए आपको ipmat Rohtak exam देनी होती है। iim Ranchi, जो iim Indore का स्कोर ही एक्सेप्ट करता है। अगेन ये सारे जो है डिग्रीज, जैसे कि आप देख सकते हो, ये ड्यूअल डिग्रीज है BBA plus MBA। iim Jammu and iim Bodh Gaya, इन दोनों में अगर आपको पढ़ाई करना है तो आपको JIPMAT exam देना पड़ता है। अब इस वीडियो में हम लोग डिटेल में देखेंगे कि ये IPMAT Indore exam जो है ये क्या होती है, जिससे आपको अपॉर्चुनिटी मिल सकती है iim Indore and iim Ranchi में एडमिशन लेने की। तो चलिए समझते हैं सबसे पहले इस एग्जाम के पेपर पैटर्न को। अब गाइस, जो आपकी एग्जाम होती है, ये एग्जाम का ड्यूरेशन जो है ये 2 आवर्स का होता है, जिसमें आपको टोटल 90 क्वेश्चंस अपीयर करने होते हैं और टोटल आपको 3 सेक्शंस पूछे जाते हैं। वो है namely quantitative ability, quantitative ability MCQ format में और verbal ability. Let us understand कि ये क्या होता है। अगर हम देखें तो क्वांटिटेटिव एबिलिटी के लिए आपको 40 मिनट्स मिलते हैं, 25% उसका वेटेज होता है और टोटल आपको 15 क्वेश्चंस उसमें से पूछे जाते हैं। ये लेंदी क्वेश्चंस होते हैं। क्वांटिटेटिव एबिलिटी एमसीक्यू फॉर्मेट में अगेन 40 मिनट्स, 25% वेटेज, जिसमें आपको 30 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और वर्बल एबिलिटी जिसमें अगेन आपको 40 मिनट्स मिलती है, वो 50% ऑफ द वेटेज होल्ड करता है और टोटल आपको 45 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यहाँ पे हर एक राइट आंसर जाने पे आपको 4 मार्क्स अलोकेट किए जाते हैं, बट नेगेटिव मार्किंग भी है, जहां पे हर एक रॉन्ग आंसर जाने पे आपका 1 मार्क जो है डिडक्ट हो जाएगा टोटल स्कोर में से। हालांकि ये सेक्शन जो है इसमें आपका नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है। अब एक एक करके समझते हैं कि कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो है यहाँ पे इन तीनों सेक्शंस में पूछे जाते हैं। और सबसे पहले ये क्लियर कर लेते हैं कि क्या आप इस एग्जाम को देने के लिए एलिजिबल हो या नहीं हो। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो होती है, ये एग्जाम जो है सिर्फ वही स्टूडेंट्स दे सकते हैं जिन्होंने अपना 12th स्टैंडर्ड कंप्लीट कर लिया है 2024 में, या फिर अगर आप 2025 में अपना 12th स्टैंडर्ड जो है अपीयर करने वाले हो तो भी आप एलिजिबल हो ipmat exam देने के लिए। रिमेंबर गाइस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप एलिजिबल होने चाहिए इस एग्जाम के लिए। ये ध्यान में रखिए कि आपको ये इंश्योर करना है कि आपका 12th स्टैंडर्ड का बोर्ड्स का जो मार्क्स है ये भी बहुत अच्छा है, बिकॉज यहाँ पे ये आइडियली एलिजिबिलिटी के लिए मैटर नहीं करेगा, बट आगे आने वाले प्रोसीजर में बहुत इंपॉर्टेंट होगा। और आपका जनरल कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हो तो आपका एज जो है ये 20 इयर्स या फिर बिलो होना चाहिए।
अब आ जाते हैं हमारे सिलेबस के ऊपर कि क्या होता है, कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं जो आपको कवर करने हैं। अब गाइस बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप जिस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो उसके बारे में आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ये गलती कर देते हैं कि प्रिपरेशन स्टार्ट कर देते हैं बट उन्हें ये नहीं पता होता है क्या और कैसे पढ़ना है। अगर सही स्ट्रैटेजी से नहीं पढ़ा गया और सही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स अगर मिस आउट हो गए तो हो सकता है कि बहुत मेहनत करने के बावजूद भी आप इस कॉम्पिटिटिव एंट्रेंस एग्जाम को क्लियर ना कर पाए। इस एग्जाम के लिए ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड से ज्यादा स्टूडेंट्स अपीयर करते हैं और जैसे कि आप समझ रहे हो कि ये एक iim के द्वारा कंडक्ट किया गया एग्जाम है तो कंपटीशन कितना हाई होगा, बिकॉज बहुत कम iim सी प्रोग्राम्स ऑफर कर रहे हैं और डिमांड जो है बहुत ज्यादा है, बिकॉज यहाँ पे आप अपना जो ड्यूअल डिग्री है ये फाइव इयर्स में क्या कर रहे हो, कंप्लीट कर रहे हो, rather than doing it in six to seven years. तो ये बेनिफिट जो है बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, बिकॉज हम ट्रेडिशनल MBA प्रोग्राम्स देखिए जहाँ पे आपको ग्रेजुएशन के बाद आप MBA कैट एग्जाम लिखते हो, अगेन वो एक इतना कॉम्पिटिटिव एंट्रेंस एग्जाम होता है जहाँ पे फोर लाख से ज्यादा स्टूडेंट्स एग्जाम लिखते हैं, but ipmat right after twelfth standard आपको ये जब ऑफर कर रहा है तो डेफिनेटली पेपर का डिफिकल्टी लेवल जो है ये थोड़ा हाई होता है क्योंकि iim जिसे कंडक्ट करते हैं। तो जरूरी है कि आप सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो है ये अच्छे से समझ ले कि कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ही आप अपनी प्रैक्टिस करें। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात करते हैं, सबसे पहले जो सब्जेक्ट आता है वो है क्वांटिटेटिव एबिलिटी की, दैट इज योर मैथ्स। अब सबसे फर्स्ट चीज जो आपको ध्यान में रखनी है, अगर आपको मैथ्स नहीं भी पसंद है दैट्स नॉट अ इशू, बट सही प्रैक्टिस से और सही स्ट्रैटेजी से आप क्या कर सकते हो, पढ़ाई कर सकते हो। तो अगर बेसिक टेंथ स्टैंडर्ड का आपका मैथ्स जो है सॉर्टेड है तो ये सारे टॉपिक्स आपके लिए आसान हो जाते हैं, और अगर नहीं भी है सॉर्टेड तो आपको सही तरीके से प्रैक्टिस करके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो है वो गलती से भी मिस आउट नहीं करने हैं। जहां पे आपको number system, average, percentage, root, indices, simple interest, compound interest, geometry, permutations, profit and loss, partnership, ये सारे टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट आपके लिए टाइम, स्पीड, डिस्टेंस हो गया, एल्जेब्रिक फॉर्मूलाज हो गए, linear and quadratic equations, ratios and proportions, ये टॉपिक्स क्या हो जाते हैं, इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। Coming to the verbal ability, verbal ability is nothing but English, जहां पे आपका इंग्लिश बहुत ही ज्यादा आई वुड से कि फ्लुएंट होना चाहिए, जिसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट टिप है कि आपको न्यूज़पेपर्स पढ़ना चाहिए रेगुलर बेसिस पे, ताकि आपका जो वोकेबलरी है ये स्ट्रांग हो जाए, सेंटेंस फॉर्मेशन स्ट्रांग हो जाए, साथ ही साथ आप अपने आप को प्रिपेयर कर लोगे आपका पीआई राउंड के लिए। बिकॉज बहुत जरूरी होता है कि आप जब इस एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करते हो आप में कॉन्फिडेंस हो इस एग्जाम को क्लियर करने के लिए, और वो एक आई वुड से फ्लुएंसी अगर इंग्लिश में होती है तो आप अच्छे से क्वेश्चंस जो है स्पीडी तरीके से पढ़ पाओगे और उसे डिकोड करके सही तरीके से सॉल्व भी कर पाओगे। वर्बल एबिलिटी के लिए ग्रामर जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
जहाँ पे अलग-अलग टॉपिक्स भी है, एंटोनिम, सिनोनिम, फॉरेन वर्ड्स हो गए, noun, pronoun, subject, verb, tenses, prepositions, conjunctions, ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के लिए अगेन स्पीड बहुत मैटर करता है, इसीलिए आपका जो प्रैक्टिस है ये होना चाहिए रेगुलर बेसिस पे, ताकि आप फेमिलियर हो जाओ। एक कंसिस्टेंसी जो है ये आपका बिल्टअप होना चाहिए। Remember as I told you कि बहुत कॉम्पिटिटिव एंट्रेंस एग्जाम है तो कट ऑफ जो है ये हाई जाते हैं। ये सेक्शन वाइज कट ऑफ है, ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, हो सकता है इसमें थोड़ा सा वेरी हो जाए। अब यहाँ पे ये कट ऑफ जो है जैसे कि आप देख सकते हो, it is very very, I would not say कि tough to crack it, but अगर सही स्ट्रैटेजी के साथ पढ़ाई करी है और सही तरीके से पढ़ाई करी है तो आप डेफिनेटली इस एंट्रेंस एग्जाम को क्या कर सकते हैं, क्रैक कर सकते हैं। रिजर्वेशंस होती है तो जो स्टूडेंट्स एससी कैटेगरी, एसटी या ओबीसी कैटेगरी या पीडब्ल्यू कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, रिजर्वेशंस उनके लिए अवेलेबल है। अपार्ट फ्रॉम दैट आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो अपने पास एंड मेक श्योर करिए कि आपके पास रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स जो सर्टिफिकेट्स है ये रेडी है। अब आ जाते हैं फीस पे। सो फीस जो है ये वेरी कर सकती है, हर साल फी वेरी करती है, बट यूजुअली इंडियन कैंडिडेट्स के लिए ipmat Indore की जो फीस होती है वो होता है 4 लाख रुपीस पर एनम, और जो स्टूडेंट्स इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं उनके लिए 6 लाख रुपीस पर एनम होता है फॉर द 3 इयर्स। फोर्थ और फिफ्थ ईयर में फिर iim का जो पीजीपी प्रोग्राम है उस हिसाब से वो फीस जो है वो होती है। अब ये तो बात होगी ipmat Indore की फीस की। अब आ जाते हैं कि इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए कौन सी ऐसी टिप्स है जो आपको फॉलो करनी चाहिए। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है गाइस कि क्वांटिटेटिव एबिलिटी, दो सेक्शंस आपको उसमें से पूछे जा रहे हैं, तो ये सबसे टफेस्ट सेक्शन होता है। देखो आप लोग मैनेजमेंट की तैयारी कर रहे हो जहां पे आपका जो नंबर्स के साथ रिलेशनशिप है ये बहुत अच्छा होना चाहिए, तो you have to make sure कि ये टफेस्ट सेक्शन के लिए आप अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे हो। एंड बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके कंसेप्ट क्लियर हो। जब तक आपके कंसेप्ट क्लियर नहीं होंगे तब तक आपका बेस रेडी नहीं होगा। रिमेंबर, जब तक बेस क्लियर नहीं है तो फिर बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा कि आप बेसिक से बेसिक चीजें जो है आपको इसमें भी ज्यादा मेहनत करनी होगी। इसीलिए सही गाइडेंस एंड सही मेंटोरिंग आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। और इस पर्टिकुलर ipmat exam की प्रिपरेशन के लिए अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट हो जो ट्वेल्थ बोर्ड्स के साथ प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपका जो है रिविजन होना चाहिए क्लास 6 से लेके क्लास 12 के मैथ्स कंसेप्ट और इंग्लिश जो है आपका क्लियर होना चाहिए, बहुत जरूरी है। और यही चीज आपको BEducare प्रोवाइड करता है। We teach you from the base to the advance programming. और प्रीवियस ईयर के जो पेपर्स है it is going to be a boon in disguise. आपको समझ में आएगा कि पेपर कैसे सॉल्व करना होता है, आपको समझ में आएगा कि टाइम मैनेजमेंट कैसे करना होता है, आप फेमिलियर हो जाओगे द डिफिकल्टी लेवल से, फेमिलियर हो जाओगे फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस और फ्रीक्वेंटली आस्क्ड टॉपिक से। और ये सारी चीजें तभी पॉसिबल हो सकती है, इस एंट्रेंस एग्जाम को आप तभी क्रैक कर सकते हो जब आपने ample amount of sample paper solve किए हैं, मॉक टेस्ट दिया है जहां पे आपको पता है कि आपके कौन से स्ट्रॉन्ग एरियाज है और वीक एरियाज है, आपको पता है कि कौन से ऐसे एरियाज है जिस पे आपको फोकस करना है, ताकि आप उस हिसाब से अपने लिए एक सेल्फ स्टडी प्लान प्रिपेयर कर सके, जिस प्लान को फॉलो करके आप एक स्ट्रैटेजी बना पाओगे कि कौन से ऐसी चीजें हैं जहाँ पे आपको ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है, कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जिसको सिर्फ रिवाइज कर लिया तो भी चल जाएगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स थी एंड मेक श्योर करिए कि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि जो भी exam related tips and I would say के टॉपिक्स हैं ये आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे मिलते रहेंगे। अब अगर आप इस एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो बी EduCARE आपको classroom coaching, live lectures and video recorded lectures provide करता है। हमारे क्लासरूम कोचिंग सेंटर्स जो है घाटकोपर, डोंबिवली एंड दादर ब्रांच में सिचुएटेड है। ये एड्रेसेस पे आप विजिट करके फ्री एग्जाम गाइडेंस ले सकते हो कि कैसे ipmat exam को क्लियर करना है। इसकी डिटेल्ड जानकारी जो है आपको मिल जाएगी एंड साथ ही साथ स्ट्रैटेजी भी आपको समझ में आ जाएगी। अगर आप ब्रांचेस विजिट नहीं कर सकते हो तो लाइव लेक्चर्स भी अवेलेबल है। You can contact us on the numbers which have been given below and make sure करिए अपनी प्रिपरेशन फटाफट स्टार्ट कर दीजिए। बी EduCARE एक कोचिंग इंस्टीट्यूट है जो आपको classroom, live class, recorded lecture, books, e books and test pack facilities provide करते हैं। Follow us on Be EduCare for more such updates.